सब्जी के दाम थोड़े से बढ़ जाएं और हमारी इसा से फूरी जाती है और घर का बजट भी गड़ जाता है लेकिन क्या आपको पता है कि एक सब्जी भारत में ऐसी भी है जिसकी कीमत 35,000 रुपए किलो तक बहुंच जाती है और आपको नहीं पता तो देखिए एक पोट आमतोर पर जहां 100 से 200 रुपए किलो मिलने वाली सब्जी महगी लगने लगती है वहीं जरा सोचिए कि अगर कोई सब्जी 1000 रुपए किलो मिले तो आप क्या करेंगे जी हाँ हम बात कर रहे हैं भारत की एक ऐसी ही सब्जी की जिसकी कीमत सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे इस सब्जी को खरीदने के बारे में आम आदमी सपने में भी नहीं सो सकता दरसल इस सब्जी का नाम है गुच्छी जो हिमाले पर मिलने वाली जंगली मश्रूम की प्रचाती है बाजार में इसकी कीमत 25 से 30 हजार रुपए किलो है गुच्छी भारत में मिलने वाली तुरलब सब्जी है इसकी विदेशों में अच्छी खासी डिमांड है इस सब्जी के दाम को देखकर लोग मजाग के तौर पर कहते हैं कि अगर गुच्छी की सब्जी खानी है तो बैंक से लोन लेना पड़ेगा गुच्छी में पाये जाने वाले और शदिये गोन दिल की बिमारियों को दूर करते हैं इसके अलावा ये सब्जी शरीर को अन्य प्रकार का पोशड भी देती है गुच्छी एक तरह से मल्टी विटामिन की प्राकर्तिक गोली है ये सब्जी फरवरी से लेकर अपरैल के बीच मिलती है जिसे बड़ी बड़ी कंपनिया और होटल हाथो हाथ खरीद लेते हैं अमेरिका, फ्रांस, यूरोप, सुजरलेंड और इटली में गुच्छी की सब्जी खाना लोग बहुत पसंद करते हैं खाना के इस जंगली सब्जी को इखटा करने के लिए जान जोखिम में डाल कर पहाड़ पर बहुत उपर जाना पड़ता है इस सब्जी को बारिश के दोरान जमा कर सुखा लिया जाता है जिसके बाद इसे उप्योग मिलाया जाता है पाकिस्तान के हिंदकुष पहाड़ो पर भी गुच्छी की सब्जी उख जाती है पाकिस्तान के लोग भी से सुखा कर विदेशों में बेशते हैं इस सबजी को लेकर कई कहानिया भी सुनाई जाती हैं कहा जाता है कि जब पहाडों पर तूफान आता है और उसी समय बिज्री गिरती है तो गुच्छी की फसल पैदा होती है